को ध्यान में रखते हुए दिल्ली मेड़त तक का मार्ग एक्सप्रस वे के बतौर बनाया जाने का निर्ण लिया गया है ये एक्सप्रस वे निजामुदीन दिल्ली से शुरू होता है इस जंक्षन को सिगनल फ्री जंक्षन बनाया जाएगा यमुना के उपर से दो और पुल का निर्मान करके कुल 14 लेन बनाई जाएगी इस परियोजिना की एक विशेष्टा यह भी है कि दिल्ली से डासना तक 6 लेन एक्सप्रस वे मार्ग के मध्य में होगा तथा 4-4 लेन का हाईवे इसके दोनों तरफ होगा इस थानिय यातायात को सुगम करने ही तू राष्टे राजमार्ग संख्या 24 पर अंडर पास एवं फ्लाई ओवर को दो भागों में विभाजित किया जाएगा जिसमें दो लेन को एलिवेटिड किया जाएगा ताकि यातायात इस तरह चले कि दूरगामी यातायात गंतव्य तक निर्वाद रूप से लाल बक्ती पर बिना रुके पहुँच सके इस क्षेत्र में प्रदूशन को ध्यान में रखते हुए साइकल यातायात को बढ़ावा देने हितू सडक के दोनों ओर धाई मीटर चोड़ा साइकल कोरिडोर भी प्रस्तावित है इस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेस वे डासना के निकट दिल्ली मेरट एक्सप्रेस वे को क्रॉस करती है जहां फुल प्लोवर लीफ जंक्शन बनाया जाएगा इस परियोजना में कुल 14 ब्रिफ, 6 फ्लाई ओवर, 22 वेहकुलर अंडरपास, 1 रेलवे पुल, एवं 8 भूमिगत पैदल पारपत तथा 12 उपरगामी पैदल पारपत का निर्मान किया जाएगा यातायात को सुचारू बनाय रखने के लिए, एक्सप्रेस वे में इलेक्ट्रोनिक टोल कलेक्शन की सुविधा प्रदान की जाएगी ये एक्सप्रेस वे पून रूपेर, नियंतरित एक्सप्रेस वे होगा, जिस पर 120 किलोमीटर प्रतिभिंटा की रफ्तार से गाणी चलाई जा सकेगी तुरक्षा के सभी बिंदूओं को ध्यान में रखते हुए, इस एक्सप्रेस वे को तयार किया जाएगा दिल्ली से डासना तक 6 लेन हाईवे बनाई जाएगी, जिसके दोनों साइड दो दो लेन की सर्विस रोड होगी जिसमें पिलक हुआ पर लगभग 4 किलोमीटर लंबा, एलीवेटेड मार्ग, मध्य में एक पिलर पर बनाया जाएगा दासना से मेरट तक नए एक्सप्रेस वे कर निर्मान किया जाएगा दिल्ली से मेरट एक्सप्रेस वे, स्मार्ट एक्सप्रेस वे के रूप में तयार किया जा रहा है मौसम, यातायार और एक्सप्रेस वे से जुड़ी जानकारियों के साथ साथ दुट घटना की स्तिथी में यात्रियों को अलग-अलग स्थानों पर सारी जानकारियां प्रदान की जाएंगी इस मार्ग पर वे साइड एमेनिटीज भी डेवलप की जाएंगी जिसमें स्वास्थेकिन, पेट्रूल पंप, रेस्टरॉंट्स, वाहन मरमत सुविधाएं, शौपिंग कॉंप्लेक्स, आराम ग्रह आदी जैसी सारी सुविधाएं होंगी दिल्ली मेरट एक्स्प्रेस वे परियोजना पूर्ण होने के पश्चा, इस क्षेतर का संपूर्ण विकास दुरुत गती से होगा एवं दिल्ली से मेरट का सफर 45 मिनट में तै किया जा सकेगा, जो अभी लगभग 3-4 घंटों में तै होता है इस क्षेतर में प्रदूशन में भी काफी कमी आएगी, एवं अनायास खर्च होने वाले इंधन की भी भारी बचत होगी धन्यवार